Hi everyone, welcome to Current Crunch. I hope you all are doing well. तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है ये उन स्टूडेंट्स के लिए जो के एस ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के लिए खासकर प्रिपेयर कर रहे हैं या ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के बाद के लिए। तो अगर आप अभी एक कॉलेज स्टूडेंट हैं या आप अ, की ग्रेजुएशन जो है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है और आप नेक्स्ट एग्ज़ाम जो है उसके लिए कम्प्लीटली रेडी हैं, तो काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी आपके लिए ये वीडियो। अगर आपने फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में है तो बेहतर रहता है जितना जल्दी आप स्टार्ट करें उतना आपके लिए ईजी हो जाएंगी चीज़ें टुवर्ड्स द लेटेस्ट स्टेजेस जब आपके एग्जाम नोटिफिकेशंस वगैरह आ जाती हैं। तो आपका आईएएस का भी सेम syllabus एंड पैटर्न होता है एंड आपका केएस का भी सेम syllabus एंड पैटर्न होता है, ठीक है। ये अ, कुछ टाइम पहले ही आपका syllabus चेंज हो गया है, अदरवाइज पहले केएस का syllabus अलग होता था एंड आपका जो ऑप्शनल है, ऑप्शनल आपको प्री के लिए भी पढ़ना होता था एंड आपके दो ऑप्शनल्स होते थे, फाइन। अब वो सिस्टम नहीं रहा है, अब ये कम्प्लीटली अलाइन हो गया है यूपीएससी के साथ, तो अब आपका सिर्फ एक ऑप्शनल होता है एंड प्रीलिम्स के लिए आपको ऑप्शनल नहीं पढ़ना होता है, ठीक है। तो ये हमारा strategy cum exam overview cum syllabus overview जो है वीडियो रहने वाला है। तो इसके साथ ही मैं अनाउंसमेंट कर दूं, मेरा 2025 का jkas का अ, जो कोर्स है बैच हम लॉन्च करने वाले हैं, दिसंबर से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव वो कोर्स रहेगा, जिसको उसके बारे में कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझे डायरेक्टली इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। You can reach out to me, आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं या आप मुझे टेन टू फाइव पी एम इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो। तो इस वीडियो को आप लास्ट में ज़रूर देखना। हमारे जो हमारा कोर्स लॉन्च कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग कोई एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बात, एक कोर्स में एक फीचर ऐसा ऐड होगा जो आई गेस अभी तक यहाँ पे किसी और इंस्टीट्यूट में आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसीलिए वो हम लास्ट में मैं आपको बताऊंगी, तो आप अ, को ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखनी है। तो बेसिकली पहले हम स्टेजेस डिस्कस करते हैं। जो आपका केएस का एग्ज़ाम होता है, जिसको हम सिविल सर्विस एग्जामिनेशन बोलते हैं, एक्चुअली इसको केएस बाय कन्वेंशन बोला जाता है, otherwise it is JKCCE combined competitive examination, ठीक है। तो इसमें आपके तीन स्टेजेस होते हैं, three stages, almost year long process है ये, अनलेस कि आपका कोई कोर्ट का कोई मसला वगैरह ना आ जाए एंड हाई कोर्ट में ना अटक जाए, otherwise it can take years, ठीक है। पर अब मेजरली चीज़ें स्मूथली होती हैं। तो तीन स्टेजेस में आपका एग्जाम होता है। First one is your prelim stage, जिसको हम प्रिलिमिनरी बोलते हैं, शॉर्ट में prelims. Second is your mains and third one is your interview. Prelims का syllabus जो है कम होता है, मेंस का syllabus काफ़ी ज़्यादा वास्ट है एंड इंटरव्यू you know, ठीक है। प्रीलिम्स में क्या होता है, एग्जाम जो होता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, that is your MCQ based, जिसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होती है।
ठीक है। जो मेंस होता है that is subjective, that means आपको क्वेश्चंस के आंसर लिखने हैं, डिटेल्ड क्वेश्चन आंसर्स होते हैं जिसमें आपके चार पेपर्स होते हैं, G S one, two, three, four, plus आपका एक इंग्लिश होता है जो पास करना इंपॉर्टेंट होता है, उसके मार्क्स फाइनल जो आपका रिजल्ट है उसमें ऐड नहीं होते, लेकिन आपका जस्ट ये एक क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम है जो आपको पास करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें ज़्यादा मार्क्स नहीं लाने होते, कम ही मार्क्स लाने होते हैं, यूजुअली सबका क्लियर हो जाता है। प्लस आपका एसे राइटिंग है, एसे में आपको दो एसेज लिखने होते हैं, टू एसेज, ठीक है, जो 150 मार्क्स ईच के होते हैं। एंड लास्ट में आपका इंटरव्यू होता है। तो अब हम अ, देखेंगे ये जो प्रिपरेशन है बेसिकली आपको करनी कैसे होती है। देखो ऐसा ये अ, गलत तरीका है अगर आप ऐसे स्टार्ट करोगे कि आप पहले प्रीलिम्स प्रिपेयर करोगे, फिर आप मेंस प्रिपेयर करोगे, फिर आप अपने इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन करोगे, तो ये गलत तरीका होता है। एक्चुअली आपका जो अप्रोच होना चाहिए वो इंटीग्रेटेड अप्रोच होता है। दैट मीन्स आपकी प्रिपरेशन ऐसी होगी जहाँ से आपका मेंस भी क्लियर हो जाए एंड आपका प्री की भी जो 90, 80 टू 90% चीज़ें हैं वो इसी में ही क्लियर हो जाए। दैट मीन्स आप स्टार्ट करोगे मेंस से। मेंस आप ऐसे पढ़ोगे कि आपका प्री जो है वो उसमें से ऑलमोस्ट, अ, 80% आपका कवर हो जाए। फिर जो करंट अफेयर्स या कुछ फैक्चुअल चीज़ें इधर-उधर की रहेंगी वो आपको सिर्फ उसमें ऐड करनी होंगी। प्लस एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो है ऑप्शनल। ये आपका होता है जनरल स्टडी, जो मैं सब्जेक्ट्स बोल रही हूँ यहाँ पे 1 2 3 4 जैसे मैंने लिखे थे, तो वो जनरल स्टडीज़ है, ठीक है। प्लस आपको ऑप्शनल भी कवर करना होता है, वो जब मैं आपको इसका syllabus बताऊंगी तब हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आपकी अप्रोच क्या रहनी चाहिए, आपकी होनी चाहिए इसमें इंटीग्रेटेड अप्रोच। दैट मीन्स आपको मेंस की स्टार्ट, मेंस, अ, के syllabus से स्टार्ट करना है। मेंस के syllabus से स्टार्ट करोगे तो उसमें से आपका 80% प्री जो है वो कवर हो जाएगा, क्योंकि आप खुद ही देखो प्रीलिम्स जो है वो ऑब्जेक्टिव होता है। दैट मीन्स आपके पास एक क्वेश्चन होगा एंड चार ऑप्शंस होंगे ए बी सी डी। तो इसमें आपके लिए फैक्चुअल अंडरस्टैंडिंग भी इंपॉर्टेंट है, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग भी इंपॉर्टेंट है। अब जो मेंस है उसमें आपको आंसर्स लिखने होते हैं, तो आंसर्स लिखने के लिए आपको इन डेप्थ कंटेंट को पढ़ना होता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक टॉपिक है, आप क्लाइमेट के बारे में पढ़ रहे हो, ठीक है, आप ज्योग्राफी कवर कर रहे हो, क्लाइमेट के बारे में पढ़ रहे हो, तो मेंस के लिए आप जो क्लाइमेट है उसको काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करोगे, क्योंकि आपको पता है आपके पास इतना कंटेंट होना चाहिए कि आप अच्छे से उसके डिटेल्ड आंसर्स लिख पाओ। तो जो मेंस को आपने कॉम्प्रिहेंसिवली कवर किया होगा तो उस टॉपिक में से अब अगर आपको एमसीक्यूज पूछे जाएं तो आई एम श्योर आप वो एमसीक्यूज भी आंसर कर पाओगे, ठीक है। तो इसीलिए जो आपका तरीका है वो क्या रहना चाहिए, वो रहना चाहिए मेंस कम प्री, ठीक है, प्री कम मेंस। इसीलिए आपको प्री और मेंस साथ-साथ जो है वो प्रिपेयर करने होंगे। तो इस वजह से जो हमारा बैच आ रहा है दैट इज योर, हम प्री कम मेंस लॉन्च कर रहे हैं, प्री कम मेंस, जिस एक बैच में ही आपका प्रीलिम्स एंड मेंस दोनों कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्री कम मेंस वाला बैच।
तो I hope I am clear now क्यों आपको पहले मेंस स्टार्ट करना चाहिए, मैंने आपको विद एग्जांपल बताया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अलग-अलग हम syllabus डिस्कस करेंगे। तो ये आपका अप्रोच रहने वाला है। हम क्या कवर करेंगे, हम मेंस और प्रीलिम्स को साथ-साथ लेके चलेंगे। अब अब खुद ही सोचो, अब अगर आप प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हो तो प्रीलिम्स की तैयारी एक अलग तरीके की तैयारी होगी, उसमें आप इतना डिटेल्ड में चीज़ें, हाँ आपका कवरेज ज़्यादा हो सकता है, दैट मीन्स आप एक्सटेंट syllabus ज़्यादा कवर कर सकते हो, लेकिन आपको इन डेप्थ कितना कवर करना है वो मेंस के हिसाब से डिफरेंट होगा, ठीक है। तो अगर आप पहले प्री की तैयारी करते हो, उसमें से आपकी मेंस की प्रिपरेशन नहीं होगी, तो फिर आपको मेंस कंप्लीटली नए से पढ़ना होगा, प्री आप अलग पढ़ रहे हो, तो ये गलत तरीका है। इसीलिए हम क्या करेंगे, वील स्टार्ट विद मेंस, जिसमें से आपका प्रीलिम्स जो है वो 80% कवर हो जाए। एंड ऑनलाइन क्लासेस रहेंगी तो आपके लिए बेटर रहेगा, क्योंकि अगर कोई स्टूडेंट है, कोई जॉब कर रहा है, किसी की शादी हो गई है, कोई घर में है, बिजी है, कहीं भी है, अपने अ, हिसाब से आप अ, किसी भी जगह से हैं तो आराम से वीडियोस देख सकते हैं। खासकर मुझे रिक्वेस्ट जो है वो जम्मू से आती है कि मैं जो कोर्सेज हैं फिलहाल के लिए ऑनलाइन ही लाऊं एंड श्रीनगर में ऐसा कोई ऑफलाइन सेंटर ना खोलूं जो उनके लिए अप्रोचेबल नहीं रहे। तो mains always start with mains आप याद रखोगे। अब हम सब्जेक्ट्स देखते हैं। प्रीलिम्स में आपको क्या-क्या कवर करना होता है, history, polity, geography, economy, environment, science and tech and current affairs, ठीक है। तो हिस्ट्री के तीन पोर्शंस आते हैं प्रीलिम्स में। आपका एंशिएंट हिस्ट्री आता है, आपका मिडीवल हिस्ट्री आता है एंड आपका आर्ट एंड कल्चर आता है, ठीक है। Art and culture basically KAS में सेपरेट syllabus नहीं दिया हुआ है jkas में, लेकिन यूपीएससी के लिए art and culture important component बनता है प्रीलिम्स का। तो बेटर है आप कर लो आर्ट एंड कल्चर भी साथ में प्रिपेयर, क्योंकि आपके एक तो यूपीएससी के लिए भी हेल्पफुल रहेगा, साथ में अगर आर्ट एंड कल्चर का कोई क्वेश्चन केएस में भी आ जाए तो यू कैन नॉट से कि ये क्वेश्चन आउट ऑफ syllabus आया है। क्यों आप ऐसा बोलोगे? क्योंकि आपको syllabus में एंशिएंट एंड मिडीवल कवर करना ही है। अब सपोज कोई एक क्वेश्चन आ गया कल्चर के रिलेटेड, तो वो पार्ट ऑफ हिस्ट्री ही हुआ ना। अगर आप किसी एक स्पेसिफिक टाइम की कोई एक पेंटिंग के बारे में पूछ रहे हो या किसी एक बुक के बारे में पूछ रहे हो जो आपके कल्चर रिलेटेड है, तो वो जो स्पेसिफिक टाइम है वो किसी हिस्ट्री के एक पार्ट का टाइम हो, या तो वो एंशिएंट टाइम होगा हिस्ट्री में, वो पेंटिंग उस एंशिएंट टाइम की होगी, या तो मेडिवल टाइम की होगी, या तो मॉडर्न टाइम की होगी। तो आप कंप्लीटली ये नहीं बोल सकते हो कि आर्ट एंड कल्चर वाला क्वेश्चन अगर आ गया केएस में भी कि आउट ऑफ syllabus है, क्योंकि वो किसी एक टाइमलाइन में तो फिट होगा ही ना। एंशिएंट आपको पढ़ना है तो वो आपको बोल सकते हैं कि एंशिएंट हिस्ट्री का पार्ट भी है, फाइन। तो सेफ साइड पे रहने के लिए if you have time art and culture भी आप जो है वो कर लो, कोशिश करो पढ़ने की, ठीक है। एंड आपके यूपीएससी के लिए भी हेल्पफुल रहेगा। और अभी जो मैं टेस्ट सीरीज जिनका भी सेवनटीन नवंबर को प्रीलिम्स है, जो मैंने अभी टेस्ट सीरीज लॉन्च की थी, तो उसमें मैंने आर्ट एंड कल्चर भी इंक्लूड किया था, ठीक है।
तो सेकंड इज़ योर पॉलिटी, ठीक है। फिर आता है आपका ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में भी आपको इंडियन ज्योग्राफी भी पढ़नी है एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी भी पढ़नी है प्रीलिम्स के लिए। मेंस में इंडियन ज्योग्राफी नहीं है। फिर आ जाता है प- आपका इकोनॉमी, बेसिक कॉन्सेप्ट्स, एनवायरनमेंट, ठीक है। उसमें आपके करंट अफेयर्स के रिलेटेड भी काफ़ी चीज़ें आती हैं, एनवायरनमेंट में भी, इकोनॉमी में भी। फिर आ जाता है आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी। आपका बेसिकली प्रीलिम्स में साइंस एंड टेक से क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आते, आपके बेसिक साइंस से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, जो आप कहाँ से कवर करते हो, एनसीईआरटी से। फिर आ जाता है आपका करंट अफेयर्स वाला पोर्शन, जिसके लिए आप कोई मंथली मैगजीन फॉलो कर सकते हो एंड न्यूज़पेपर तो आप पढ़ोगे ही। अगर आप सिविल सर्विस जर्नी में आ रहे हो तो न्यूज़पेपर रीडिंग की हैबिट आप डाल दो। उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो फिर आपके लिए लेके आऊँगी कि न्यूज़पेपर्स कैसे पढ़ने चाहिए। तो मंथली मैगजीन आप फोरम आईएएस की ले लो, ठीक है, या आप इनसाइट्स की फॉलो करो या विजन आईएएस की। एक मैगजीन प्लस वन न्यूज़पेपर, चाहे वो हिंदू पढ़ोगे या द इंडियन एक्सप्रेस, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये प्रीलिम्स का syllabus हुआ। अब चलते हैं मेंस के syllabus की तरफ। देखो मेंस का ऑल्दो syllabus ज़्यादा है, पर मेंस जो है वो प्रीलिम्स से कंपैरेटिवली ईजी होता है, क्योंकि अगर आपको नॉलेज है चीज़ की, you can write an answer, है ना। एंड अ, अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई, एग्जामिनर का मूड अच्छा हुआ, तो चांसेस आर कि आपको उनका आंसर, उनको आपका आंसर भी अच्छा लगे। लेकिन प्रीलिम्स में क्या होता है, खासकर उन सारे उन ऑप्शंस में जो काइंड ऑफ सिमिलर होते हैं ना, जिसमें आप श्योर नहीं हो पाते हो कि ऑप्शन क्या होगा। एंड यूजुअली दो तो आप रूल आउट करोगे, दो ऑप्शंस में हमेशा इंसान फंस जाता है कि इसका आंसर क्या होगा, दो ऑप्शंस के बीच में चूज करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। एंड उसमें आपको हंड्रेड परसेंट करेक्ट रहना पड़ता है प्रीलिम्स में, इसीलिए प्रीलिम्स का जो परसेंटेज रेशियो है वो काफ़ी कम होगा as compare to mains. Mains में यू हैव टू राइट, अगर उसमें एक आधा लाइन इरेलीवेंट भी हो गई उसमें उतना मार्क्स नहीं जाएँगे आपके, अगर आपने बाकी रेलेवेंट आंसर लिखा है। लेकिन प्रीलिम्स में you have to make sure कि you have to be hundred percent correct, ठीक है। ऑल्दो अगर जो ऑप्शन आपने चूज किया हो सकता है वो भी किसी एंगल से करेक्ट हो, लेकिन जिसने क्वेश्चन पेपर सेट किया है आपको उसके फिर हिसाब बीच में आ जाता है कि उनके हिसाब से हंड्रेड परसेंट ऑप्शन आंसर कौन सा होगा। तो इस वजह से जो प्रीलिम्स है वो ज़्यादा डिफिकल्ट रहता है स्टेज, फिल्टरिंग उसमें काफ़ी रेशियो जो है सक्सेस रेशियो कम होता है as compare to mains. But then अगर आप सही स्ट्रैटेजी फॉलो करोगे, सही मेहनत करोगे एंड देन किस्मत की बात वो तो फिर है ही, वो हम रूल आउट नहीं कर सकते, वो कोई भी रूल आउट नहीं कर सकता। फिर आ गया आपका मेंस। मेंस में आपके चार सब्जेक्ट्स होते हैं, general studies one, general studies two, general studies three and general studies four. तो चलो, जिसको ये जनरल स्टडीज़ सुन के खुशी हो रही होगी कि चार ही सब्जेक्ट्स हैं, उनका थोड़ा मूड ऑफ करते हैं, क्योंकि जो चार सब्जेक्ट्स हैं सिर्फ चार नहीं है, इसके अंदर आपको वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। तो जनरल स्टडीज़ के अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है, art and culture.
फिर आपका आ जाता है मॉडर्न हिस्ट्री। इसमें एंशिएंट एंड मिडीवल हिस्ट्री नहीं है जैसे आपका प्रीलिम्स में था। इसमें आपको पढ़ना है वर्ल्ड ज्योग्राफी, मेंस में इंडियन ज्योग्राफी नहीं आएगा। फिर आपको पढ़ना है इसमें वर्ल्ड हिस्ट्री, वो आपका प्रीलिम्स में नहीं होता है। एंड लास्ट में इसको पढ़, आपको पढ़ना है सोसाइटी। तो अगर आपका सोशोलॉजी ऑप्शनल है तो सोसाइटी आपका सेपरेटली आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन सोसाइटी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है अगेन, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं। जी एस टू में आ गया आपका पॉलिटी, फिर है आपका गवर्नेंस, जिसमें आपके गवर्नमेंट पॉलिसीज वगैरह वो सारी चीज़ें डिस्कस होती हैं। फिर एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट आता है सोशल जस्टिस। सोशल जस्टिस में क्या चीज़ें आती हैं, जैसे आपके एन जी ओज हो गए, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हो गए, उनके बारे में, पॉवर्टी हो गया, ठीक है, सोशल सेक्टर्स जैसे एजुकेशन, हेल्थ। तो अगर आप मेरा बैच ज्वाइन करते हो, जो भी टर्म आप syllabus पे, पे देखोगे, ईच एंड एवरी टर्म, हर टर्म पे आपको नोट मिलेगा। एंड मेंस का ये करने का, पढ़ने का तरीका ही ऐसा होता है कि जो भी syllabus पे लिखा हो आपके पास उसका नोट होना चाहिए। वो आप पढ़ोगे, रिवाइज करोगे एंड वहीं से आपके जो आंसर्स हैं वो बनेंगे एंड वही आपके लिए ईजी करेगा आपकी selection. And then you have international relations. देखो इंटरनेशनल रिलेशंस कवर करने का क्या बेस्ट तरीका होता है, ये मैं यहाँ पे आपको लिख के बताती हूँ। इंटरनेशनल रिलेशंस ये मोस्टली करंट अफेयर्स से अ, आपका ये कवर हो जाता है। कैसे? फॉर एग्जांपल इंडिया का अगर आप सुनोगे, अभी हमारे जो अ, ये हैं पीएम, वो चले गए हैं मलेशिया, उनने कोई डील साइन की है या वहाँ के पीएम से कोई बातें हुई हैं, तो न्यूज़ में इंडिया मलेशिया रिलेशंस के बारे में होगा। तो इसके लिए आपके पास दो इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, एक तो करंट कि अभी जो रिसेंट मीटिंग हुई है उसके क्या हाइलाइट्स हैं, उसमें क्या इंपॉर्टेंट बात हुई है, एंड आपके पास थोड़ा स्टैटिक नोट बना हुआ होना चाहिए कि इंडिया मलेशिया के रिलेशंस के बारे में आप थोड़ा बोल पाओ कि वो रिलेशंस कैसे स्टार्ट हो गए या कोई इंपॉर्टेंट चीज़ें उनके रिलेशन के बारे में। तो इसके लिए बेस्ट सोर्स रहता है, जैसे गवर्नमेंट की वेबसाइट है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स। अगर अभी आपके पास टाइम है, आप इस जो ministry of external affairs M E A dot G O V dot in शायद है, ऑफिशियल वेबसाइट जाके सर्च करो, मुझे अभी पूरा नॉट एबल टू रिकॉल। तो वहाँ पे आपको एक कॉलम मिलेगा जहाँ पे इंडिया के नेबरहुड फॉरेन रिलेशंस होंगे। तो वहाँ पे मेन मेन कंट्रीज जैसे इंडिया का बांग्लादेश के साथ या चाइना के साथ या पाकिस्तान के साथ, यूएस के साथ, इसराइल के साथ, ठीक है, आपका मलेशिया के साथ, खासकर जो सब कॉन्टिनेंट वाले आसपास वाले एरियाज हैं, श्रीलंका के साथ, मालदीव के साथ, अलग-अलग कंट्रीज आप देखोगे, उनके थोड़े बहुत नोट्स आप अपने पास बना के रखो कि स्टैटिक कंपोनेंट आपके पास आ जाए रिलेशन का। उसके बाद जो करंट अफेयर्स आप पढ़ोगे, करंट में आप जो भी सुनोगे मोदी, क्योंकि वो तो कहीं ना कहीं जाते ही रहते हैं, तो वो कहाँ गए हैं, वहाँ के कुछ हाईलाइट्स, अगर इजिप्ट के साथ जैसे कोई एक सेलिब्रेट किया था उन्होंने, 75 इयर्स कंप्लीट हो गए हैं या ऐसा कुछ किसी भी कंट्री के साथ, तो कुछ करंट इन्फॉर्मेशन आप लिख लोगे न्यूज़पेपर से, न्यूज़ से, क्या क्या वहाँ पे हाईलाइट्स हुए, एंड इस वेबसाइट पे जाके स्टैटिक पोर्शन थोड़ा नोट्स अपने पास बना लोगे कि अलग अलग कंट्री के साथ क्या क्या टाइप ऑफ रिलेशन जो है वो, क्या क्या टाइप जो है अभी तक हमने डील्स अगर साइन किए हैं या कोई इंपॉर्टेंट चीज़ रिलेशन के बारे में स्टैटिक इन्फो आप वहाँ से ले लोगे, ठीक है। तो ये तरीका होता है आपका इंटरनेशनल रिलेशन कवर करने का। फिर आपका आ गया जी एस थ्री। तो जी एस थ्री में हम क्या कवर करते हैं, एक तो आपका इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है। देखो हमारा जो प्रीलिम्स में इकोनॉमी पढ़ते हैं ना वो थोड़ा डिफरेंट होता है। जो मेंस में पढ़ोगे इकोनॉमी वो थोड़ा डिटेल्ड वाला होता है ना, जिनके आंसर्स आपको लिखने हैं आप लिख सकते हो। लेकिन जो आपका प्रीलिम्स वाला होता है ना वो कोर कॉन्सेप्ट्स ऑफ इकोनॉमी में इकोनॉमी वाला आता है। जैसे आपको जीडीपी कैसे कैलकुलेट करना है, नेशनल इनकम अकाउंटिंग के बारे में आप पढ़ोगे, different methods to calculate GDP, तो आपको फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है, आपको कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है कि अगर आपकी इन्फ्लेशन इतनी हाई है तो बाकी चीज़ें कैसी होनी चाहिए, ठीक है, या इन्फ्लेशन को कम करने के लिए कौन सी एक चीज़ हाई होनी चाहिए, आपको मनी मल्टीप्लायर का एक कॉन्सेप्ट है, वैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो मेंस में वैसे क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन जो आपके पास प्रीलिम्स की नॉलेज है वो डेफिनेटली आपको मेंस के आंसर राइटिंग में हेल्प करती है, ठीक है। उसके बाद आपका आता है एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपके कुछ एग्रीकल्चर रिलेटेड, अभी इकोनॉमी का ही पार्ट है लेकिन उसका आप सब टॉपिक मान लो, मैंने यहाँ पे अलग मेंशन किया है। एग्रीकल्चर में cropping patterns, irrigation, land reforms वगैरह वो सारी चीज़ें। फिर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे उसमें आप एनर्जी, पोर्ट्स, रेलवे, रोडवेज इनके बारे में पढ़ते हो। तो ये बेसिकली आपके किसके अंडर आते हैं, इकोनॉमी के अंडर ही ये सारी चीज़ें आती हैं। फिर आपका एक इंपॉर्टेंट पार्ट आता है एनवायरनमेंट का या डिजास्टर मैनेजमेंट, तो इसमें भी आपका करंट भी आता है, स्टैटिक वाला पोर्शन भी आता है। फिर आपका एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट आता है इंटरनल सिक्योरिटी, जिसमें आप सिक्योरिटी थ्रेट्स जो हैं, एक्सट्रीमिज्म जो हमने यहाँ पढ़ा, वो नक्सलाइट मूवमेंट्स वगैरह, वो सारी चीज़ें आती हैं। प्लस हमारे पास जो वेरियस सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनकी मैंडेट, उनके वो कहाँ कहाँ एम्प्लॉयड हैं, उनके पावर्स वगैरह, जैसे आपका बी एस एफ है, सी आर पी एफ है, I T B P, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे पढ़ते हैं। उसके बाद जी एस फोर है, एक ही कंपोनेंट है एथिक्स वाला, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक जो एथिक्स की चीज़ें हैं, प्लस इसमें दो चीज़ें आती हैं, एक तो जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो आप syllabus पे कीवर्ड्स देख सकते हो, प्लस इसमें एक थिंकर्स वाला पोर्शन आता है जिसमें थिंकर्स के थोड़े कॉन्सेप्ट वगैरह को डिटेल में पढ़ना होता है। तो ईजी है कंपेरेटिवली एंड स्कोरिंग भी है, ठीक है। तो ये हो गया आपका G S one two three four. Plus आपको मेंस में इन सब चीज़ों के साथ एक और मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका ऑप्शनल, जिसको अच्छे से कवर करने के बगैर आपका जो सिलेक्शन है वो इम्पॉसिबल है। ऑप्शनल में आपके दो पेपर्स होते हैं, paper A and paper B. तो अगर आप syllabus देखोगे आपको लिस्ट ऑफ ऑप्शंस दिया होगा, वो चाहे आपका ग्रेजुएशन सब्जेक्ट हो वो आप चूज़ करो। अब देखो चूज़ किस बेसिस पे करना, कुछ पॉइंट्स आप दिमाग में रख लो। इसका मैं सेपरेट वीडियो भी लेके आऊँगी कि how to choose your optional, लेकिन कुछ पॉइंट्स आप, की पॉइंट्स आप दिमाग में रखो कि syllabus छोटा हो।
सेकंड, रिसोर्सेज इजीली अवेलेबल हों। कि आपने ऐसा कोई कंपोनेंट चूज़ किया बाद में आपको उसका कंटेंट ही नहीं मिले कहीं, तो ये चीज़ जो है मेन इंपॉर्टेंट दो चीज़ें आप ध्यान में रखना कि syllabus उसका छोटा हो, कम टाइम में कवर हो जाए एंड रिसोर्सेज इजीली अवेलेबल हों। तो अभी हम करंट Crunch पे दो ऑप्शनल स्टार्ट कर रहे हैं, एक आपका सोशियोलॉजी है एंड एक आपका एंथ्रोपोलॉजी है, ठीक है। तो ये एक ओवरव्यू है आपके, I hope कि आपको क्लियर हो गया हो एग्जाम का पैटर्न कैसा है एंड एग्जाम का syllabus भी कैसा है। अब देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको यहाँ पे याद रखनी है, that is your newspaper. Newspaper आप पढ़ोगे, चाहे आप, अ, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ लो या आप द हिंदू पढ़ लो, ठीक है। न्यूज़पेपर रीडिंग की हैबिट आपको डालनी होगी, प्लस एक मंथली मैगजीन। अब देखो आपको क्या करना है, ये न्यूज़पेपर आपको प्रीलिम्स में भी हेल्प करते हैं एंड मेंस में भी हेल्प करते हैं। अब देखो मेंस के लिए खासकर आपको कैसे न्यूज़पेपर्स को यूटिलाइज करना है। पहले आप syllabus देख लो, syllabus पढ़ लो अच्छे से, पाँच दस बारी पढ़ लो, दो तीन दिन बस syllabus ही पढ़ते रहो, ठीक है। syllabus काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप मेंस की बात करो तो। तो syllabus का जो भी कीवर्ड है उससे रिलेटेड जो भी चीज़ आप न्यूज़पेपर में देखोगे उसका एक नोट बना लो, वो अपने पास नोट डाउन कर लो, ठीक है। अगर आपको, अ, ई नोट्स बनाने हैं, आप जैसे टैब से पढ़ रहे हो या फ़ोन से, लैपटॉप से, तो एवर नोट डाउनलोड कर लो, उस पर अच्छे नोट्स बनते हैं। या अगर ओल्ड स्कूल वे है, आप अपने नोट्स जो हैं वो रिटर्न भी बना सकते हो। अब सिंस you have time, क्योंकि 2025 का बैच है, तो आप स्टार्ट कर सकते हो, अ, आप रिटर्न नोट्स भी अपने बना सकते हो। तो कहने का क्या मतलब है, syllabus पे जो भी कीवर्ड आप देखो ना और आपने अभी वो पढ़ा नहीं हो, लेकिन आपको पता है क्योंकि syllabus आपने इतने से रट लिया है, you know कि आपने syllabus में कहीं तो एक कीवर्ड देखा था। तो जब न्यूज़पेपर में आप सेम कीवर्ड देखो, उसका अपने पास नोट बना लो, क्विक नोट, पाँच छः लाइन का एक पैराग्राफ हल्का सा आप लिख लो कहीं पे, ठीक है। फिर जब आप वो और अब उस जैसे आपने जी एस वन के साइंस एंड टेक की कोई डिस्कवरी, कुछ नया आ-, आया, इंटरवें-, इन्वेंशन हो गया नया साइंस एंड टेक का, तो आप क्या करोगे, आपको पता है कि आपके पास नोट में कहीं ना कहीं ये लिखा है, सेपरेट नोट्स बनाओगे, सेपरेट बुक्स बनाओगे, जी एस चार, तीन जी एस या चार जी एस के लिए चार डिफरेंट नोटबुक्स लिखोगे। तो जब आप, अ, साइंस एंड टेक का पोर्शन स्टार्ट करोगे तो you will go to that note, आपको पता है साइंस एंड टेक में मैंने करंट अफेयर्स में क्या-क्या चीज़ लिखी थी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आप अपने आंसर्स में यूज़ करोगे, वैसे ही आपको हेल्पफुल रहेगा। क्योंकि जो साइंस एंड टेक है, science and tech, a, G S three में मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है साइंस एंड टेक, भूली है, science and tech G S three का पार्ट है, ठीक है। साइंस एंड टेक से मोस्टली क्वेश्चन जो है वो करंट बेस्ड आते हैं।
जैसे आपके डिफेंस के रिलेटेड क्वेश्चंस आएँगे, कोई भी नई वेपनरी है उसके रिलेटेड आएँगे, ठीक है, या कोई नई ऐसी डिस्कवरी हुई है उसके रिलेटेड क्वेश्चंस आएँगे। तो इसीलिए करंट अफेयर्स आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए साइंस एंड टेक के आंसर्स करने के लिए। तो आप क्या करोगे, साइंस एंड टेक आपने कुछ भी पढ़ा या इकॉनमी के रिलेटेड कुछ देखा या पॉलिटी कोई नया लॉ रूल कुछ भी आपने देखा, तो जो भी खासकर कीवर्ड आपने अपने syllabus में देखा है और फिर न्यूज़ में आप वही कीवर्ड का कुछ देखते हो, आप नोट बना लो, पाँच छः लाइनें लिख लो। फिर जब आप syllabus का वो पोर्शन जो है पढ़ने जाओगे तब आप उन नोट्स दोबारा खोलोगे और साथ में उन चीज़ों को फिर इकट्ठे अलाइन करोगे और वो का, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो ये आपके लिए मेंस की स्ट्रैटेजी रहती है, करंट अफेयर्स को और मेंस को मेंस को आपको इकट्ठे क्लब करके चलाना होता है, ठीक है। सिर्फ आप मेंस की स्टैटिक चीज़ें पढ़ोगे उससे आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आपको इसको कपल करना होगा with current affairs and majorly main जो है यहाँ पर करंट अफेयर्स से आता है। लेकिन कुछ आपका जैसे पोर्शन है हिस्ट्री हो गया खासकर, उसमें कोई करंट अफेयर्स क्या ही होगा, उसमें आपको स्टैटिक नॉलेज काफ़ी होनी चाहिए। अब देखो करंट अफेयर्स अगर आपको हिस्ट्री में भी देखना हो तो किस तरीके से आ सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप कहीं पढ़ रहे हो, आज जी बाल गंगाधर तिलक की एनिवर्सरी है और वो न्यूज़ में आ गया, आज किसी एक मूवमेंट को हंड्रेड ईयर्स कंप्लीट हो गए हैं वो न्यूज़ में आ गया, फाइन। तो उन चीज़ों पे जैसे क्विट इंडिया मूवमेंट पे क्वेश्चन आया था, तो क्विट इंडिया मूवमेंट के रिगार्डिंग कुछ कोई न्यूज़ आई थी कुछ टाइम पहले, तो आपको वहाँ पता होना चाहिए। अभी यूपीएससी 2024 जो हुआ है मेंस, उसमें एक क्वेश्चन आया था क्विट इंडिया मूवमेंट का, तो आपको पता होना चाहिए। आपने क्विट इंडिया मूवमेंट न्यूज़ में देखा, फिर आपको इसका कुछ करंट तो होगा नहीं, लेकिन स्टैटिक में आप ये सारी चीज़ें अच्छे से रिवाइज करके जाओगे, ठीक है। देखो आप ये वन ईयर में कैसे सारा कंप्लीट कर सकते हो। आप मान लो फोर फोर मंथ्स आप रख लो हर कंपोनेंट के लिए, ठीक है। जी एस वन फोर मंथ्स में, G S two four months में, G S three four months में। अब आपका क्या बचता है, एथिक्स एंड एसे। तो ऐसा कर लो जैसे हर संडे आप एथिक्स पढ़ लो एंड एसे राइटिंग के लिए कोई जैसे लास्ट ट्वेंटी इयर्स में कोई टॉपिक्स आए होंगे आपको नेट पे आराम से मिल जाएँगे या बुकलेट्स भी आती हैं इसकी, तो हर टॉपिक को लेके क्या करो, रिसर्च कर लो एंड अपने पास कुछ कंटेंट बना के रखो। ये एक्टिविटी आप हर संडे कर सकते हो, ठीक है। एंड इसके साथ साथ आपको ऑप्शनल भी कवर करना है, एंड ऑप्शनल आपको स्टार्टिंग से ही पढ़ना है। जब आप जीएस स्टार्ट करोगे मेंस का, स्टार्टिंग से ही ऑप्शनल भी पढ़ लोगे, तीन चार मंथ लगेंगे अगर आप एक छोटा ऑप्शनल चूज करते हो, जैसे हम सोशोलॉजी एंड एंथ्रो लेके आ रहे हैं तो थ्री फोर मंथ्स में वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग से आप ऑप्शनल एक बार ही पढ़ के रखो, फिर हाँ जैसे आपका प्रीलिम्स जब एग्जाम अप्रोच करेगा, फिर प्रीलिम्स के तीन महीने रह गए होंगे तो फिर आप ऑप्शनल छोड़ दोगे, मेंस छोड़ दोगे, सिर्फ प्री के रिविजन्स में लग जाओगे, ठीक है। फिर जैसे आपका प्री खत्म होता है, आप बाकी चीज़ें जो आपने पढ़ी होंगी ऑलरेडी उनको फिर से रिवाइज करोगे। ये सारी चीज़ें जो है ना, ये एक स्ट्रैटेजी के साथ आपको चलानी होंगी। बेटर रहेगा पेन पेपर लेके बैठ जाओ एंड अपना एक गोल सेट कर लो, ठीक है। लाइक मंथ में आपको कितना कवरेज होनी चाहिए, एक वीक में आपकी कितनी कवरेज होनी चाहिए एंड डेली गोल क्या होना चाहिए आपका। तो monthly, weekly and daily goals अपने टारगेट सेट कर लो। मंथली।
वीकली एंड डेली, ठीक है? तो ये आपका वन ईयर का प्रोग्राम रहना चाहिए, जहाँ पे वन ईयर में आपका कंप्लीट जो है ये syllabus वगैरह सब कुछ अच्छे से कवर होना चाहिए, ताकि नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए you will be completely ready. तो ये रहेगा आपका पैटर्न पढ़ाई का। एंड जो मेरा बैच है उसमें आपको करंट अफेयर्स भी साथ साथ हम कराएँगे एंड आपका जो syllabus कवरेज है वो तो रहेगी ही, ठीक है? तो नोट मेकिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो आप साथ में करोगे। अलग अलग कंपोनेंट का अलग अलग आप अपने पास नोट्स बना लोगे, बेटर रहेगा ए फोर शीट्स यूज़ करो, क्योंकि उससे फिर अगर आपको एडिशन करनी होगी नोट्स में तो वो काफ़ी ईजी रहेगी। अब मैंने आपको कहा था बैच के बारे में आपको बताऊँगी, दिसंबर से हम स्टार्ट करेंगे। इसमें आपको आंसर राइटिंग क्लासेस होंगी, आंसर राइटिंग मास्टर क्लासेस होंगी, करंट अफेयर्स एक्स्ट्रा कवरेज हम आपको कराएँगे, ठीक है? प्लस आपका जो जनरल स्टडीज़ वगैरह रहता है वो तो होगा ही, एंड आपको एंथ्रोपोलॉजी का ऑप्शनल भी स्टार्ट होगा जिसमें स्टडी मटेरियल वगैरह सब मिल जाएगा along with test series and notes and sociology का भी। एंड ये जो आपका बैच रहेगा जनरल स्टडीज़ का, इसमें आपको प्री की भी प्लस मेंस की टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है। प्लस मैंने आपको कहा था एक एक्स्ट्रा चीज़ होगी, हम एक टेलर मेड ऑप्शन रख रहे हैं, टेलर मेड ऑप्शन हर स्टूडेंट के लिए कि फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट बोले कि मुझे जी एस वन में क्लासेस चाहिए लेकिन मुझे सिर्फ हिस्ट्री की और ज्योग्राफी की क्लास चाहिए, जी एस टू में मुझे सिर्फ इंटरनेशनल रिलेशन चाहिए, जी एस थ्री में I want only science and tech और मुझे जी एस फोर नहीं चाहिए। तो अकॉर्डिंगली आपको जो जो कंपोनेंट चाहिए, अगर आप चाहते हो कि आपको इसमें से अगर हम सेपरेटली देखें तो 20 सब्जेक्ट्स तक हमारे आते हैं सेपरेटली तीन जीएस में, ठीक है, उन्नीस बीस सब्जेक्ट, नाइनटीन ट्वेंटी सब्जेक्ट्स तक। उसमें से अगर आपको चाहिए कि मुझे सिर्फ जीएस वन के दो कंपोनेंट, जीएस टू का एक कंपोनेंट, जीएस थ्री के चार कंपोनेंट चाहिए, तो आपके नीड्स के अकॉर्डिंग आपके लिए टेलर मेड बैच भी हम लाएँगे जिसमें सिर्फ आपकी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग कंपोनेंट्स होंगे, उनकी प्राइसिंग जो है अकॉर्डिंगली फिर वेरी करेंगी, ठीक है। तो अगर आप जीएस प्लस ऑप्शनल दोनों इकट्ठे लेते हैं तो उसकी जो फीस होगी वो ऑब्वियसली आपको थोड़ा सस्ता पड़ेगा, ठीक है। तो कोई भी अगर डिटेल आपको जाननी है seven double zero double six double seven double two five ये मेरा पर्सनल नंबर है, आप टेन टू फाइव मुझे कॉल कर सकते हैं या आप आ, मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं अगर कोई भी डिटेल आपको जाननी होगी, ठीक है। तो जो भी क्लासेस होंगी वो हमारी ऐप पे होंगी, फाइन। आपकी <clears throat> जो आंसर राइटिंग इवैल्यूएशन है उसमें आपको होमवर्क क्वेश्चंस भी दिए जाएँगे और साथ साथ हम आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी आपको करवाएँगे, फाइन। तो आ, अगर कोई भी क्वेरी होगी तो मुझे आप रीच आउट कर सकते हैं। Till the time you get a new video, bye, take care, have a great day.